Good morning, Gaurav Mishra for IAS में आपका स्वागत है। ठीक है, पिछले क्लास में हमने अर्थशास्त्र, अर्थव्यवस्था की परिभाषाओं को जाना था और उसके बाद हमने भारतीय अर्थव्यवस्था से अपनी क्लास की शुरुआत की थी। हमने भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषताओं के बारे में जाना था। आज हम शुरुआत करेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आने वाले सामाजिक एवं आर्थिक मुद्दे। ठीक है, मेंस के परिप्रेक्ष्य से, प्री के परिप्रेक्ष्य से तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मेंस के लिहाज से ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है कि हमारे जो समाज में क्या, हमारे देश में, हमारी अर्थव्यवस्था में क्या-क्या मुद्दे हैं जिनको हमारे जो है ना विकास के क्रम में हमें सुलझाना है। ठीक है, तो हमारे सामने तीन जो प्रमुख मुद्दे हैं, असमानता, निर्धनता और बेरोजगारी। ठीक है, तो हम सबसे पहले आज असमानता के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, हमारे देश में असमानता तीन स्तरों पर पाई जाती है, आय, व्यय और संपत्ति के स्तर पर। ठीक है, अब असमानताओं की को अध्ययन करने के क्रम में हमें जो है ना इनकी असमानताओं को जो है ना एक गणितीय माप निकालना भी आवश्यक है। ठीक है, क्योंकि तब हमें पता चलेगा कि हमारी अर्थव्यवस्था की दिशा क्या है और हमें किन किन क्षेत्रों में अभी और प्रयास करना है। ठीक है, तो इस क्रम में हमारे पास दो संकल्पनाएं हैं, पंचमक अनुपात और पाल्मा अनुपात। ठीक है, पंचमक अनुपात और पाल्मा अनुपात के माध्यम से हम आय की असमानता की गणना करते हैं। ठीक है, अब पंचमक अनुपात में सबसे पहले समझते हैं कि क्या होता है। इसमें सर्वाधिक हमारे किसी भी देश में सर्वाधिक जो 20% धनी लोग हैं और जो सर्वाधिक 20% निर्धन लोग हैं, उनकी संचित आय का जो अनुपात है वो हमारा पंचमक अनुपात है, जिसको हम Quantile Ratio भी कहते हैं। ठीक है, अब उसके बाद जो ना पाल्मा अनुपात क्या है कि किसी भी देश में जो सर्वाधिक धनी 10% लोग हैं और जो सर्वाधिक निर्धन 40% लोग हैं, उनकी आयु का क्या अनुपात है वो हम पाल्मा अनुपात के माध्यम से निकाल सकते हैं। अगर भारतीय परिप्रेक्ष्य में लें तो पंचमक अनुपात के हिसाब से जो हमारे देश में सर्वाधिक धनी 20% लोग हैं, उनकी हमारे कुल आय का 45% हिस्सा वो कमाते हैं। ठीक है, अब अगर हम सर्वाधिक निर्धन लें तो हमारे देश में लगभग 8% कुल आय का लगभग 8% आय सर्वाधिक निर्धन लोग, जो 20% निर्धन लोग हैं वो लोग कमाते हैं। ठीक है, तो अब इस हिसाब से हमारा पाल्मा अनुपात, पंचमक अनुपात अगर हम देखें, सॉरी, तो पंचमक अनुपात हमारा कितना हो गया, आज वर्तमान में 5.6 के आसपास हमारा पंचमक अनुपात है। ये जो हमारा जो आंकड़ा है 5.6 का, ये हमारी असमानता को दर्शा रहा है। अब देखिए, हमें यह कैसे पता चलेगा कि असमानता बढ़ रही है या घट रही है। देखिए, अब अगर मान लीजिए कि ये जो 45 प्रतिशत ये कमा रहे हैं, अगर ये 60 प्रतिशत कमाने लगे तो पंचमक अनुपात का मान बढ़ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब हम इनका अनुपात निकलते हैं तो एक निकालते हैं तो फिर जो है ना सर्वाधिक जो धनी है और बटे में सर्वाधिक जो निर्धन है, ठीक। अब अगर अंश का मान बढ़ रहा है तो जो हमारा जो भागफल आएगा वो भी ज्यादा हो जाएगा। तो पंचमक अनुपात अगर ज्यादा हुआ तो इसका मतलब यह है कि असमानताएं बढ़ रही हैं। देखो ज्यादा दो ही कंडीशन हो सकती है, या तो इनकी आय बढ़ रही है और ज्यादा हो गई है और इनकी आय कम हो गई है। भाई देखिए अगर कोई भिन्न है x बटे वाई है, ठीक, अब ये तो हमारा अनुपात का हो गया। अब अगर या ये बढ़ेगा तो इसका भागफल ज्यादा हो जाएगा और या फिर ये कम हो जाए तो भी इसका भागफल ज्यादा हो जाएगा। तो ये बढ़ने के और घटने के क्रम में भी जो हमारी असमानता को बढ़ा, मतलब बढ़ा हुआ दिखा रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से पंचमक अनुपात का अगर मान बढ़ रहा है तो हमें यह पता चल जाता है कि हमारे जो देश में समाज में असमानता का स्तर बढ़ रहा है, ठीक है। सेम हमारा पाल्मा अनुपात भी इसी तरीके से निकालते हैं, जिसके अंतर्गत हमने जो है ना सर्वाधिक धनी 10 प्रतिशत लोगों को लिया है और जो सर्वाधिक निर्धन 40 प्रतिशत लोगों को लिया है। अब जैसे ये 10 प्रतिशत ही लिया है और ये 40 प्रतिशत क्यों लिया है, ठीक है। देखिए अब आप अपने चारों तरफ नजर दौड़ाइए, आपके अपने शहर में आप खुद देखिए जो धनी लोग हैं जिन, तो वो नामी गिरामी जो गिने चुने, ठीक है, वो कुछ लोग होते हैं। उसके बाद मध्यम वर्ग भी मतलब कि वो थोड़ा धनियों से ज्यादा होते हैं, लेकिन जो वंचित हैं और जो गरीब हैं, जो निर्धन हैं, वो बड़े पैमाने पर हैं। और अगर पूरे भारत, भारत देश को अगर ले लिया जाए तो महानगरों में तो असमानता है ही, और उसके बाद हमारे गांव वगैरह भी शामिल हो जाएंगे, तो गांवों में भी निर्धनता का स्तर बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो इस लिहाज से जो है ना, और हाँ जो निर्धन है वो लगभग सबकी आय वगैरह सब एक समान ही है। कोई अगर मान लीजिए कि अगर हमारी मान लीजिए कि तीस रुपए है, ठीक है, हमारे जो तीस रुपए हमारा सेट किया गया कि इससे कम कमाने वाला निर्धन होगा, ठीक है, तो कोई अगर अट्ठाईस कमा रहा है तो कोई उनतीस कमा रहा है, कोई बाईस कमा रहा है, तो इनमें ज्यादा अंतर नहीं है। तो जो बहुत बड़ा वर्ग है, जो करीब चालीस परसेंट वर्ग हमने अगर मान लें, तो वो जो है ना उनकी आयु में ज्यादा अंतर नहीं है, इसलिए हमने इसको चालीस परसेंट ले लिया आंकड़ा। और जो, जो धनी वर्ग है वो दस प्रतिशत जो मतलब कि वो गिने चुने ही लोग हैं, लेकिन फिर भी हमने दस प्रतिशत ले लिया पूरी जनसंख्या का, ठीक है। तो इस हिसाब से पाल्मा अनुपात निकाल लेते हैं। भारत में वर्तमान में ये लगभग एक दशमलव पांच है, ठीक है। सेम वही है अंश और हर वाली कंडीशन कि भाई अगर जो है ना, अगर धनी लोगों की आय बढ़ेगी, अगर धनी की आय बढ़ रही है, ठीक है, यानी कि असमानता बढ़ रही है, तो ये जो अंश का मान अगर बढ़ रहा है तो फिर ये जो है ना इसका मान भी बढ़ जाएगा पाल्मा अनुपात का, ठीक है। तो अगर हमें पाल्मा अनुपात का जो गणितीय मान बढ़ा हुआ अगर दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब हमारे देश में असमानता बढ़ रही है।
ठीक है, अब इसी को लेकर जो है ना हमारे पास एक लॉरेंज वक्र भी है। लॉरेंज वक्र भी आपने किताबों में पढ़ा होगा। ठीक है, तो लॉरेंज वक्र को थोड़ा समझ लेते हैं। ये असमानता की गणना के लिए जो है ना इस्तेमाल किया जा सकता है। बेसिकली आय की असमानता इससे जो है ना का एक जो है ना ग्राफ है ये। व्यय की भी असमानता की गणना इसके आधार पर की जा सकती है या फिर उसका एक ग्राफ बनाया जा सकता है। देखिए लॉरेंज वक्र के अंतर्गत ये हमारा बी एक्सिस हो गया, ये हमारा ए एक्सिस हो गया। मैंने ए और बी एक्सिस लिया क्योंकि मैंने यहाँ पर एक्स वाई मान लिया था। ठीक है, तो मैंने बी और ए एक्सिस ले लिया। अब उसके बाद हमारी ये हो गई निरपेक्ष समता रेखा। ये जो रेखा है ये हमारी निरपेक्ष समता रेखा है जो 45 डिग्री का कोण बना रही है। ठीक है, ये 45 डिग्री का कोण बनाने वाली लाइन ऑफ एब्सोल्यूट इक्वालिटी, ये निरपेक्ष समता रेखा हो गई। ठीक है, अब उसके बाद जो है ना हमने जो यहाँ पर लिया है, जो नीचे हमने बी अक्ष पर जो हमने आंकड़े लिए हैं वो निर्धन से धनी की ओर जनसंख्या की बढ़ती हुई प्रतिशतता ली है। ठीक है, यानी कि यहाँ जनसंख्या का धनी से निर्धन से धनी की ओर बढ़ता हुआ क्रम है। ऊपर जो हमने लिया है वो हमने आय की प्रतिशतता का बढ़ता हुआ क्रम लिया है। ठीक है, क्योंकि देखो हमारा जनसंख्या और आय, हम असमानता है तो असमानता तो जनसंख्या के लिए तो मापी जा रही है, जनसंख्या में क्या असमानता है। ठीक है, तो एक जनसंख्या ले लिया हमने ग्राफ में, और उसके बाद जो है ना आय की असमानता की हम गणना कर रहे हैं तो हमने जो है ना यहाँ पर आय को ले लिया ग्राफ में। ठीक है, एक एक्सिस पर। अब अगर व्यय को लेंगे तो यहाँ पर व्यय को आप डाल दीजिए। ठीक है, तो व्यय की भी गणना जो है ना लॉरेंज वक्र के हिसाब से हो सकती है। अब उसके बाद क्या है कि अब हम चलिए पंचमक अनुपात के जो हमारे आंकड़े हैं उनका इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा लगभग 45 प्रतिशत, बीस प्रतिशत जो जनसंख्या है हमारी, जो सर्वाधिक धनी है, वो कुल आय का 45 प्रतिशत वो कमा लेती है। ठीक है, अब जो निर्धन 20 प्रतिशत जनसंख्या है वो कुल आय का 8 प्रतिशत कमाता है। ठीक, तो इनको जो है ना हम इसमें जो है ना एक्स ए और बी एक्सिस पर लेते हैं। तो ये हमारी जनसंख्या का बढ़ता हुआ क्रम है, तो यहाँ पे सर्वाधिक यहाँ से शुरू हो रहा है, तो यहाँ पे सबसे निर्धन, फिर उसका ये बढ़ता हुआ क्रम है। तो हमने सर्वाधिक निर्धन ये 20 प्रतिशत लोग ये लिए, तो हमारा ये बिंदु आया 20 पर। ठीक है, अब इनकी आय कितनी है, इनकी आय है 8 प्रतिशत। ठीक है, तो हमने जो है ना अब ये आय का बढ़ता परसेंटेज में बढ़ता हुआ क्रम है, तो हमने यहाँ पर 10 के नीचे थोड़ा होगा, ये कहीं बिंदु आएगा, और ये इनका कितना है 8 प्रतिशत आय दिखा दी। अब हमने यहाँ पर दोनों दोनों बिंदुओं पर जब समकोण खींचा तो एक इस बिंदु पर आकर ये मिले। ठीक है, एक हमें बिंदु प्राप्त हो गया। अब हम सर्वाधिक धनी लोगों के बारे में बात कर लेते हैं। सर्वाधिक धनी लोग हमारे, अब चूँकि यहाँ से निर्धन से हम जो है ना धनी की ओर बढ़ रही है जनसंख्या, ठीक है, तो सर्वाधिक धनी हमारे यहाँ पर आएँगे और वो 20 प्रतिशत कितने होंगे, 80 से लेकर 100 तक।
ठीक, तो यहाँ पर 80 से लेकर 100 तक, तो ये सर्वाधिक 20 परसेंट हो गया कि नहीं हो गया? यहाँ पर सर्वाधिक 20 परसेंट लोग यहाँ पर आ गए। अब इनकी जो आय है वो कुल आय का 45 प्रतिशत ये लोग कमा लेते हैं, ठीक है। तो 45 प्रतिशत देखिए, बेसिकली ग्राफ में हम लोग करते क्या है कि हम जो है ना नीचे से ही मान लेते हैं, यानी कि यहाँ ज़ीरो से ही, ज़ीरो से ही हम मान की शुरुआत करते हैं। लेकिन अगर हम मान लीजिए 45 परसेंट यहाँ ले लेंगे, ये वाला 40 और 50 के बीच में, तो जब हम यहाँ से ग्राफ बनाएँगे तो इसमें जो है ना ये जो ग्राफ बन के आएगा यहाँ पे, ये 20 परसेंट वाला हिस्सा भी उसमें कवर हो जाएगा। तो हमारी देखिए संचित आय तो 100 है ही, तो हम ऊपर से ले लेते हैं 45, ठीक है। तो ऊपर से जब हम 45 का बिंदु लेंगे तो यहाँ पर एक बिंदु हमें मिलेगा 55 और 60 के बीच में, ठीक है। तो ऊपर से आप देखोगे तो 10, 20, 30, 40 और 5, ये 45, तो ये 45 प्रतिशत आय हो गई। जब आपने इस बिंदु और उसके बाद आपने जो है ना यहाँ पर जो है ना आपका ये जो ये जो हिस्सा है ये जो ऊपर जाके मिलेगा, एक्चुअली ये दोनों बिंदु एक ही जगह पे होने चाहिए थे, ठीक है, थोड़ा सा फिगर में अंतर आ गया है, तो ये दोनों बिंदु एक ही जगह पे आएँगे। इसको आप थोड़ा सा ऐसे तिरछा कर लो लाइन, ठीक है। तो ये जो है, ठीक है, अब ये जो 45 प्रतिशत जो ये कमा रहे हैं ये 20 प्रतिशत जनसंख्या, तो इनकी आय ये वाली हो गई, ठीक है। अब जब हमने 20 प्रतिशत वाले जो जनसंख्या का जो 80 परसेंट से हमने यहाँ पर जब एक समकोण खींचा, समकोण लाइन खींची, और यहीं पर यहाँ जो है ना हमने 45 प्रतिशत आय से भी एक समकोण पर लाइन खींची, तो हमें एक और बिंदु प्राप्त हुआ, ठीक है। तो अब अगर हमें देखिए तो हमारे पास इस समय चार बिंदु हैं, एक तो हमारा जो जीरो पर है और एक बिंदु जो हमारा वक्र के अंत पर है, और उसके बाद दो बिंदुओं का हमने जो है ना पंचमक अनुपात के आंकड़ों का इस्तेमाल करके हमने दो बिंदु निकाल लिए, ठीक है। तो हमारे पास चार बिंदु हो गए। जब हम इन चारों बिंदुओं को मिलाएँगे तब हमें जो है ना एक कर्व सा प्राप्त होगा, ठीक है। अब ये जो कर्व है इसे ही हम लॉरेंज वक्र कहते हैं। निरपेक्ष समता रेखा यानी कि ये वो रेखा है लाइन ऑफ एब्सोल्यूट इक्वालिटी कि यहाँ पर कोई असमानता नहीं है, ठीक है। अभी वो इतना ग्राफ में जाने की जरूरत नहीं, लेकिन मैं सिर्फ आपको बस समझा दे रहा हूँ, ठीक है। या बस आप इसको रट लीजिए कि लाइन ऑफ एब्सोल्यूट इक्वालिटी है, इस, इस रेखा पर जो है कोई असमानता नहीं है, ठीक है। लेकिन लॉरेंज वक्र जो है ना, हमने जो है ना असमानता के आंकड़ों को लिया और हमें एक वक्र कर्व यहाँ पर प्राप्त हो गया, ठीक है। निरपेक्ष समता रेखा से ये जो लॉरेंज वक्र की जितनी दूरी बढ़ती जाएगी असमानता उतनी बढ़ती जाएगी। अब ये जानते हैं कैसे बढ़ेगी। भाई देख लीजिए कि अगर मैंने माना होता कि इनकी जो है ना जो 20 प्रतिशत लोग हैं जो 45 प्रतिशत कमा रहे हैं, सर्वाधिक जो 20 प्रतिशत लोग हैं जो कुल आय का 45 प्रतिशत कमा रहे हैं, अगर मान लीजिए वो 60 कमा रहे होते, ठीक है, अगर 60 कमा रहे होते तो हम ऊपर से ही लेते, तो हम यहाँ पर 40 पे हमारा कहीं बिंदु आता, और जब 40 पर बिंदु आता और हमारे सर्वाधिक धनी वाला बिंदु तो यहीं पर रहता, और जब हम यहाँ से एक समकोण पर लाइन खींचते तो ये लाइन जाती, और जब हम यहाँ से एक फिर वही 80 वाले से लाइन खींचते हैं तो यहाँ पर एक आता, तो हमें एक ये बिंदु प्राप्त होता है। देखिए हमने यहाँ पर आय को बढ़ा दिया तो हमारा कर्व अब कैसे आएगा, हमारा कर्व अब इस बिंदु को छूता आएगा। तो आप देख रहे हैं जब इस बिंदु को छू रहा है तो यहाँ पर जो है ना, ये जो हमारा जो नया कर्व की लाइन आई है, इसके बीच और लाइन ऑफ एब्सोल्यूट इक्वालिटी के बीच में दूरी बढ़ गई है, ठीक है। और जब दूरी बढ़ गई तो यानी कि हमने असमानता को मतलब कृत्रिम रूप से बढ़ा के आपको ग्राफ में दिखाया। तो ये चीज क्लियर हो गई कि नहीं हो गई कि जब निरपेक्ष समता रेखा से वक्र की दूरी बढ़ती जाती है तो असमानताएँ बढ़ती हैं। ये चीज क्लियर हो गई। चलिए ठीक है, इत-, ए, इसको ज्यादा समझने की जरूरत नहीं है, लेकिन बस आप इसको एक बार जब अर्थव्यवस्था पढ़ रहे हैं तो एक सब्जेक्ट के रूप में ये चीज जाननी चाहिए, तो बस इसलिए मैंने बता दिया, ठीक है। अब उसके बाद जो है ना, लॉरेंज वक्र के आधार पर असमानता की गणितीय माप निकालने के लिए हमारे पास एक गिनी गुणांक है, ठीक है। लॉरेंज वक्र पर आधारित असमानताओं की अंकगणितीय माप। अब गिनी गुणांक को हम जी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। निरपेक्ष समता रेखा एवं लॉरेंज वक्र के बीच का क्षेत्रफल, इसका फॉर्मूला बता रहा हूँ, और निरपेक्ष समता रेखा से नीचे अथवा ऊपर का क्षेत्रफल। देखिए क्या बोला कि निरपेक्ष समता रेखा, जो ये रेखा है आपकी निरपेक्ष समता रेखा और लॉरेंज वक्र, ये तो कृत्रिम वाला है, इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, बाकी चीजों को भी मिटा देता हूँ। इसके बीच का जो क्षेत्रफल है ये वाला, ये जो क्षेत्रफल है, ठीक है, और निरपेक्ष समता रेखा से नीचे अथवा ऊपर का क्षेत्रफल, ये हमारी निरपेक्ष समता रेखा है, आप देख रहे हैं, इससे या तो ऊपर का ले लो या नीचे का ले लो। निरपेक्ष समता रेखा 45 डिग्री पर है, अब 45 डिग्री पर है तो ऊपर का जो क्षेत्रफल होगा सेम क्षेत्रफल नीचे का भी होगा, तो इसीलिए मैंने लिख दिया कि आप चाहे नीचे का लो या ऊपर का क्षेत्रफल ले लो, दोनों का मान सेम ही है। तो इनके जो बीच का जो अनुपात है वो हमारा गिनी गुणांक कहलाता है, ठीक है। ये हमारा अंकगणितीय माप को दे देगा, ठीक है। इसको एक बार फिर से सुनिए, निरपेक्ष समता रेखा एवं लॉरेंज वक्र के बीच का क्षेत्रफल, ये हमारी निरपेक्ष समता रेखा है और ये हमारा लॉरेंज वक्र है जो हमने पंचमक अनुपात के आंकड़ों का इस्तेमाल करके निकाला है। इसके बीच का जो क्षेत्रफल है, ठीक है, ये जो इसके बीच का क्षेत्रफल है बटे में निरपेक्ष समता रेखा से नीचे अथवा ऊपर का क्षेत्रफल, तो ये जो हमारी निरपेक्ष समता रेखा है इसके आप ऊपर का क्षेत्रफल ले लो या नीचे का क्षेत्रफल ले लो, क्योंकि ये 45 डिग्री पर है, दोनों ही क्षेत्रफल बराबर होंगे। तो इस तरीके से हमारा गुनी गुण, ए, गिनी गुणांक आ जाता है, ठीक है। <coughs> सॉरी, अब देखिए गिनी गुणांक के आधार पर जब हम असमानता की गणना करते हैं तो हमारे पास जो है ना आंकड़े किस हिसाब से प्राप्त हो सकते हैं। अगर मान लीजिए कि समाज में कोई असमानता नहीं है तो उस स्थिति में होगा क्या? अगर समाज में कोई भी असमानता नहीं है तो इसका मतलब, चलिए इसको साफ करके देखते हैं। मान लीजिए मान लीजिए ये हमारा लॉरेंज वक्र का हमने ग्राफ बनाया है, ठीक है। अब अब उसके बाद ये हमारी निरपेक्ष समता रेखा है, ठीक है। अगर हमारा लॉरेंज वक्र इसी निरपेक्ष समता रेखा पर आ रहा है तो इसका मतलब निरपेक्ष समता रेखा लाइन ऑफ एब्सोल्यूट इक्वालिटी क्या है कि जहां पर कोई असमानता नहीं है। तो अगर जब इसी के ऊपर हमारा लॉरेंज वक्र आ जाएगा तो लॉरेंज वक्र और निरपेक्ष समता रेखा के बीच का जो क्षेत्रफल जो हमने पहले आंकड़ों में पाया था वो यहां पर कुछ नहीं होगा, यानी कि क्षेत्रफल हो जाएगा जीरो। और जब क्षेत्रफल जीरो हो जाएगा तो हमारा जो है ना गिनी गुणांक क्या होगा, निरपेक्ष समता रेखा एवं लॉरेंज वक्र के बीच का क्षेत्रफल ये हमारा जीरो हो गया, और बटे में आपका जो है ना निरपेक्ष समता रेखा से नीचे का अथवा ऊपर का कोई भी क्षेत्रफल, तो ये आपका कोई भी एक्स वाई जेड जो भी आपको मानना है मान लो, ठीक है, जैसे मैंने वाई माना था, ठीक है। तो जीरो बटे वाई जीरो, तो जीरो बटे वाई जीरो का मतलब क्या हुआ, जीरो मान। इसका मतलब कि कोई भी असमानता है ही नहीं। अब मान लीजिए कि जो है ना हमारा जो है ना कुछ ना कुछ हमारा जो है ना ग्राफ बढ़ रहा है, मान लीजिए कि असमानता का थोड़ा स्तर आ गया समाज में, तो यहां पर कुछ ना कुछ जो है ना संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए इसको गणित में ले लेते हैं, ठीक है। इसको मान लिया हमने जो है ना हमारा इसके बीच नीचे का क्षेत्रफल दस है और मान लीजिए ऊपर का क्षेत्रफल दो हो गया, ठीक है। तो यहां पर अगर मान लीजिए इसका क्षेत्रफल दो आया तो हमारा क्या मान आ गया, पांच दशम दशमलव दो, ठीक है। अब मान लीजिए कि हमारी और असमानता बढ़ गई, ठीक, तो ये मान लीजिए हमारा हो गया पांच हो गया क्षेत्रफल, ठीक। तो जब यहां इसके बीच का क्षेत्रफल जब पांच हो गया, ठीक है, तो यहां पर मान क्या आ गया, दशमलव पांच, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हैं कि हम कहां जीरो पर थे, अब दो पे जा रहे हैं, पॉइंट टू पर, फिर पॉइंट फाइव पर गए। अब उसके बाद एक सिचुएशन यह भी हो सकती है कि एक मान हो जाए, यानी कि जो निरपेक्ष समता रेखा और लॉरेंज वक्र के बीच का जो क्षेत्रफल है बटे में ऊपर या नीचे का क्षेत्रफल, अगर ये दोनों का जो है ना गणितीय मान अगर बराबर हो जाए तो हमारा जो ना जो गिनी गुणांक का जो मान होगा वो एक हो जाएगा। और जब जी हमारा एक हो जाएगा तो इसका मतलब क्या आपको दिखाई दे रहा है कि हमारी जो हमारा जो लॉरेंज वक्र है वो उठकर हमारा बी एक्सिस पर आ गया है। जब इस एक्सिस पे आएगा तभी तो हमारा जो है ना मतलब कि जो मान है वो बराबर होके एक गणितीय मान एक आ जाएगा। तो इस तरीके से हमें यह समझ में आ रहा है कि ज़ीरो से जब भी हम एक की तरफ़ बढ़ रहे हैं तो हमारा जो है असमानता बढ़ रही है। बात समझ में आ गई? और जब भी हम एक ज़ीरो की तरफ़ इस तरफ़ अगर मूवमेंट हो रहा है तो असमानता बढ़ रही है, और अगर ज़ीरो की तरफ़ मूवमेंट हो रहा है तो असमानताएँ कम हो रही हैं। ठीक है, अब तो ये हो गया लॉरेंज वक्र की बात। अब उसके बाद जो है ना, देखते हैं कि हमारे देश में वर्तमान में भारत में स्थिति क्या है। भारत में वर्तमान में गिनी गुणांक है पॉइंट थ्री फाइव टू, ठीक है, या परसेंटेज में कह लो तो थर्टी फाइव पॉइंट टू परसेंट, ठीक है। अब उसके बाद कुछ वर्ष पहले हमारे यहाँ था थर्टी टू परसेंट या पॉइंट थ्री टू, ठीक है, गिनी जी का मान था, ठीक। अब ये पहले कम था और आज ज्यादा हो गया है, तो आप देख रहे हो कि असमानता, इसका मतलब आपने तुरंत कैलकुलेशन कर लिया कि इसका मतलब असमानता बढ़ गई। तो ये असमानता बढ़ी कैसे? तो ये असमानता पहले आप सोचो कैसे बढ़ गई असमानता, चलिए बताता हूं। मैंने आपको एक कुजनेट का सिद्धांत बताया था। कुजनेट के सिद्धांत के अनुसार विकास के प्रारंभिक चरण में असमानताएँ बढ़ती। अब हमारी अर्थव्यवस्था जो है ना धीरे धीरे गति पा रही है, और अभी हम विकसित अर्थव्यवस्था नहीं बन गए, हम अभी भी विकासशील अर्थव्यवस्था हैं, लेकिन हमने गति पा ली है, हमने एक शुरुआत कर दी है, ठीक है। तो विकास के प्रारंभिक चरण में असमानताएँ बढ़ी हुई इसलिए हमें दिखाई दे रही हैं। अच्छा, एक चीज और है, अमेरिका में पॉइंट फोर वन वन है, यानी कि अमेरिका में जो असमानता है, आय की असमानता है 41.1 परसेंट है, और भारत में जबकि 35.2 परसेंट है, इसका मतलब अमेरिका में ज्यादा असमानता है। अब सवाल यह उठकर आता है कि अमेरिका में असमानता ज्यादा है, फिर भी अगर आप अमेरिका के बारे में अपने दिमाग में एक फिगर बनाओ और उसके भारत के बारे में एक फिगर बनाओ और उसका सोचो दो मिनट बैठ के, तो आपको ये लगेगा कि यार भारत में फिर भी हाय तौबा मची रहती है, ठीक है। तो आपको ये चीज समझनी पड़ेगी कि ऐसा क्यों है। अब इसका एक रीजन है, देखिए यहां पर आय की असमानता है, ऑफ कोर्स अमेरिका में असमानता ज्यादा है, भारत में जो है ना उस मुकाबले जो है ना असमानता कम है, लेकिन अमेरिका में जो वहां के नागरिक हैं उनकी मूलभूत आवश्यकताएँ ऑलरेडी पूरी हैं। हमारे देश में अभी भी जनसंख्या का एक बड़ा वर्ग है जो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं से ही वंचित है। जब हम निर्धनता रेखा की, की गणना करते हैं तो हम शुरुआती चरण में जो हमने जो है ना 1970 के दशक में जब हमने निर्धनता रेखा की गणना शुरुआत की, की शुरुआत की तो हमने पैमाना सिर्फ मान, ये माना था कि जो एक दिन की खुराक मिल जाए, एक दिन का पोषण, तो जो इंसान एक दिन का अपना पोषण पूरा कर पा रहा है वो निर्धन नहीं है। हम निर्धनता का आज भी जो निर्धनता की गणना कर रहे हैं वो हम पोषण के आधार पर प्लस कुछ मूलभूत वस्तुओं के आधार पर, जबकि अमेरिका में वहाँ पर जो है ना मूलभूत आवश्यकताएँ सबकी पूरी हैं। जैसे हम लोग मजाक में भी आपस में कहते हैं कि अमेरिका में गरीब वो आदमी गरीब है जिसके पास कार नहीं है, ठीक है, वहाँ पर या फिर ये भी कहते हैं कि जो है ना मतलब वहाँ पर जो गरीब से गरीब इंसान भी कार लेके कम से कम चलता है, तो उनकी जो है ना मूलभूत आवश्यकताएँ पूरी हैं। तो उनके आय की असमानता होने से समाज में इतनी विकट स्थिति नहीं हो गई। उनके यहाँ जो है ना मतलब कुपो क्या कहते हैं कि आपको जो है ना भूखमरी जैसी सिचुएशन कम है, ठीक है, कोई कोई भूख से मर गया हो। तो हमारे यहाँ ये विकराल है, क्योंकि अभी भी हमारी जनसंख्या का बहुत बड़ा वर्ग जो अपनी मूलभूत आवश्यकता की भी पूर्ति नहीं कर पाया है, ठीक है।